बिहार बोर्ड से जितने भी विद्यार्थी मैट्रिक या इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, तो आप सभी छात्र छात्राओं के लिए यहाँ पे परीक्षा केंद्र से लेकर आपका एडमिट कार्ड और बचे हुए समय में बिहार का शिक्षा विभाग आपकी तैयारी के लिए क्या क्या प्रबंध किया है और उसके साथ साथ आपका मॉडल पेपर वगैरह कब जारी होगा, इसको लेकर काफ़ी अपडेट आया है। आइए सभी अपडेट को एक एक करके समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला अपडेट है, इसमें जानकारी दिया जा रहा है कि बिहार बोर्ड राज्य के सभी इंटर एवं मैट्रिक शिक्षण संस्थानों का हर माह असेसमेंट होगा। मतलब कि मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम की तैयारी किस रूप में कराया जा रहा है आपकी स्कूल कॉलेज में, इसका हर मंथ जांच होगा और एक असेसमेंट दिया जाएगा कि इसको पूरा करके हर एक स्कूल कॉलेज को भेजना है। दूसरा यहाँ पे महत्वपूर्ण खबर उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी प्रतिदिन स्कूल कॉलेज अपने जा रहे हैं स्टडी करने के लिए, उनके लिए है कि विद्यार्थियों का गेस पेपर, मॉडल प्रश्न पत्र और गाइड उपलब्ध कराएगा विद्यालय। यहाँ पे देखिए आगे की तरफ जानकारी दिया है कि शिक्षा विभाग ने वर्ष 2024 के लिए राज्यकृत प्रारंभिक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है। परीक्षा कैलेंडर में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय को अधिकृत किया गया है। बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए बाजार में उपलब्ध और छात्रों के बीच लोकप्रिय गेस पेपर, मॉडल प्रश्न पत्र और गाइड आदि विद्यालय के छात्र कोष या विकास कोष से खरीद कर उपलब्ध कराएंगे। जिन विद्यालयों में राशि नहीं है वह जिला शिक्षा अधिकारी से पैसा मांग सकते हैं। कक्षा दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को बोर्ड परीक्षा के तर्ज पर प्रत्येक सप्ताह मॉक एग्जामिनेशन कराया जाएगा। इसके लिए ओएमआर का प्रबंध विद्यालय कोष से कराया जाएगा। अधिसूचना में बताया गया कि मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट सेंटर परीक्षा के बाद preparatory refresher crash remedial class का संचालन किया जाएगा। इसमें वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए मॉडल टेस्ट भी कराए जाएंगे। इन कक्षाओं में विद्यार्थी की उपस्थिति अनिवार्य होगी, अन्यथा उसे परीक्षा का एडमिट कार्ड नहीं दिया जाएगा। कैलेंडर के साथ जा-, जारी दिशा निर्देश में कहा गया है कि पांच कक्षाओं में यहाँ पे आगे मतलब कि रूटीन बताया जा रहा है कि किस रूटीन में क्या पढ़ाई होगा। तो सबसे महत्वपूर्ण इस अपडेट से आपको यह समझना है कि अगर आप मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, शिक्षा विभाग आपके स्कूल कॉलेज को निर्देश दिया है कि अगर आप स्कूल कॉलेज डेली जा रहे हैं तो आपको जो भी लोकप्रिय मार्केट में गाइड है या पेपर या प्रश्न पत्र है, अगर वो आपके पास नहीं है तो आपको उपलब्ध कराया जाएगा। मतलब कि खरीद कर खुद स्कूल का जिम्मेदारी है कि वो अपने खर्चा से आपको जो भी लोकप्रिय गाइड आप मतलब कि कैसे डिसाइड होता है कि स्कूल कॉलेज में टीचर आकर आपके क्लास में पूछते हैं कि कौन सा गाइड सबसे लोकप्रिय है, मतलब जिससे आप लोग पढ़ना चाहते हैं, वो गाइड फ्री में आपको खरीद के दिया जाएगा। उसके साथ साथ हर सप्ताह जिस तरह बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पत्र आएंगे उसी तरह आपसे मॉक एग्जामिनेशन भी कराया जाएगा। स्पष्ट रूप से बताया जा रहा है ओ एम आर सीट मतलब कि जैसे बोर्ड मॉडल पेपर आपसे हर एक सप्ताह सॉल्व कराया जाएगा और ये स्कूल कॉलेज की जवाबदेही है कि वो मॉडल पेपर तैयार करके आपसे सॉल्व कराए। तो ये काफी कुछ शिक्षा विभाग बदलाव किया, अगर ये सब लागू हो गया आपके स्कूल में तो अगर आप स्कूल कॉलेज जा रहे हैं तो मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 की तैयारी में इससे काफी बेनिफिट होगा, क्योंकि सोचिए हर सप्ताह बोर्ड के लेवल के प्रश्न को आप सॉल्व करेंगे। और यही अपडेट देखिए आगे भी है कि मैट्रिक एवं इंटर परीक्षा के लिए हर सप्ताह होगा मॉक टेस्ट। ठीक है, यहाँ पे स्पष्ट रूप से बताया गया कि हर सप्ताह मॉक टेस्ट होगा।
दूसरी तरफ यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंटर के लिए डेढ़ महीना और मैट्रिक परीक्षा के लिए दो महीना बचा है। इस दौरान स्कूल में सिलेबस पूरा किया जाएगा, साथ ही साथ छात्रों को विषयवार अभ्यास कराया जाएगा। वहीं कक्षा नौवीं से बारहवीं तक का साप्ताहिक टेस्ट लिया जाएगा। मतलब हर जगह अपडेट है कि स्कूल कॉलेज को निर्देश दिया गया कि हर एक सप्ताह आपका मॉक टेस्ट ले, उसके साथ साथ आपका मतलब कि मॉडल पेपर वगैरह भी आपसे सॉल्व करा जाए, जिससे छात्रों को पता चले कि मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 में इसी रूप में प्रश्न पत्र तैयार किया गया है। अगला अपडेट है कि मॉडल पेपर के साथ परीक्षा की तैयारी को मिलेगा अध्ययन सामग्री। बिहार बोर्ड से 10,000 स्कूल ऑनलाइन जुड़ेंगे। अब यहाँ पे देखिए बताया गया कि वेबसाइट से मॉडल पेपर नहीं करना पड़ेगा डाउनलोड। मैट्रिक और इंटर परीक्षा मिलाकर 30 लाख से अधिक परीक्षार्थी इस साल शामिल होंगे। बिहार बोर्ड हर साल मॉडल पेपर बोर्ड के वेबसाइट पर डालता है, लेकिन कई बार छात्रों को इसकी जानकारी नहीं मिल पाती है। छात्र हित में बिहार बोर्ड ने इसकी सुविधा सभी स्कूल को देगा। छात्रों को मॉडल पेपर और उनके स्कूल में ही उपलब्ध रहेगा और मॉडल पेपर से छात्र तैयारी कर पाएंगे। मतलब यहाँ पे बताया गया कि इस साल 30 लाख से अधिक परीक्षार्थी मैट्रिक और इंटर परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे हैं। और बिहार बोर्ड आप जानते हैं हर साल हर एक विषय का एक एक सेट मॉडल पेपर जारी करता है, तो वो भी मॉडल पेपर जो विद्यार्थी स्कूल कॉलेज जा रहे हैं तो उनको स्कूल कॉलेज का जिम्मेवारी है कि उनको डाउनलोड करके मॉडल पेपर प्रदान करे ताकि वो उस हिसाब से तैयारी कर पाए। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि इंटरनेट पे मॉडल पेपर कब जारी होगा, ऑफिशियल मॉडल पेपर। तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पीछे भी अपडेट जारी करके बता दिया कि इसी मंथ में दिसंबर लास्ट से पहले, मतलब कि कभी भी जारी। देखिए इसका मॉडल पेपर कोई एग्जैक्ट डेट नहीं आता कि इसी डेट को जारी होगा, बस मंथ क्लियर आ चुका है बिहार बोर्ड की तरफ से कि इसी मंथ में जारी होगा, दिसंबर मंथ में। ऐसा बिहार बोर्ड के सूत्रों के हवाले से खबर निकल कर रहा है कि मॉडल पेपर आपका तैयार हो गया है, इसीलिए हर जगह वेबसाइट पर मतलब कि बताया जा रहा है कि मॉडल पेपर अपलोड होगा तो स्कूल कॉलेज स्कूल डाउनलोड करके देंगे। जल्द ही आपके आपको वेबसाइट पर देखने को मिल सकता है। ऐसा जैसे ही मॉडल पेपर जारी होगा उसकी जानकारी हम आपको इस चैनल पे देंगे। और अगला महत्वपूर्ण अपडेट है, यहाँ पे देखिए बताया गया है बिहार बोर्ड अब पचास परीक्षार्थी रहने पर होम सेंटर पे होगा प्रैक्टिकल। इस अपडेट में क्या बताया जा रहा है कि ऐसे देखिए प्रैक्टिकल एग्जाम का मतलब कि जैसे दो एग्जाम आपको देना होता है अभी भी, जैसे इन जैसे आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम से पहले जैसे अभी से बात करें तो आपको दो एग्जाम देना होगा। अर्थात कि इंटर और मैट्रिक के परीक्षार्थियों को सबसे पहले प्रैक्टिकल का एग्जाम देना होगा, उसके बाद आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम देना पड़ेगा। तो प्रैक्टिकल का एग्जाम आपकी स्कूल कॉलेज पे होता है, ठीक है, और फाइनल बोर्ड एग्जाम भी आप फाइनल बोर्ड एग्जाम का सेंटर आता है, उस सेंटर पर जाकर आप एग्जाम देते हैं। तो पहले क्या होता था कि इंटर और मैट्रिक के परीक्षार्थियों में अगर मान लीजिए किसी स्कूल कॉलेज में साठ से कम परीक्षार्थी हैं, तो मान लीजिए एक कॉलेज है ए और उसमें साठ से कम परीक्षार्थी हैं, स्कूल है उसमें साठ से कम परीक्षार्थी हैं, तो उनका प्रैक्टिकल कोई बी स्कूल है जिसमें मान लीजिए साठ से अधिक परीक्षार्थी हैं, तो उसमें उनका सेंटर भेजा जाता है प्रैक्टिकल का भी। लेकिन अब ऐसे नहीं होगा, अगर मान लीजिए आपके स्कूल कॉलेज में चालीस परीक्षार्थी भी हैं तभी उसी स्कूल कॉलेज में प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा। मतलब प्रैक्टिकल एग्जाम आपको होम सेंटर पे देना है। होम सेंटर का मतलब क्या होता है कि जिस जहां पे भी आपका नामांकन है वर्तमान में, वहीं पे आप मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 का प्रैक्टिकल का एग्जाम देंगे और फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए जो एडमिट कार्ड पे सेंटर रहेगा वहां पे जाकर आपको एग्जाम देना पड़ेगा। यहाँ पे आप जानते हैं मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम का यहाँ पे डमी एडमिट कार्ड वगैरह बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जारी कर दिया, उसमें सुधार का भी मौका दिया गया था। उसके साथ आपका सेंटअप एग्जाम का भी आयोजन हो चुका है, आपका एग्जाम सेंटर वगैरह बिहार बोर्ड तैयार कर चुका है। अगर आप बिहार बोर्ड के मैट्रिक के परीक्षार्थी हैं तो मैट्रिक के विद्यार्थियों का मूल प्रवेश पत्र ओरिजिनल आपका एडमिट कार्ड 8 जनवरी को जारी होगा, ठीक है। और आपका प्रैक्टिकल एग्जाम 18 से 20 जनवरी तक चलेगा, आपको समझना है। और फाइनल बोर्ड एग्जाम का आप जानते हैं रूटीन आ चुका है, 15 से आपका एग्जाम शुरू होगा इसी रूटीन के अनुसार। तो मैट्रिक के परीक्षार्थियों का जो प्रश्न रहता है कि एडमिट कार्ड कब आएगा ओरिजिनल, तो 8 जनवरी के दिन, और आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा 18 एक से लेकर 20 एक तक, और फाइनल बोर्ड एग्जाम 15 से शुरू होगा। तो यही जो आपका प्रैक्टिकल होगा 18 से 20 जनवरी के बीच मैट्रिक के परीक्षार्थियों का, ये आपके होम सेंटर पे होगा, मतलब जिस भी स्कूल कॉलेज में आपका नामांकन होगा वहीं पे आपको एग्जाम देना है। और ये जो 15 से 23 तक एग्जाम चलेगा, ये एग्जाम आपको जहां पे भी एडमिट कार्ड जो जारी होगा 8 एक के दिन उस पर जहां पे सेंटर रहेगा वहां पे जाकर आपको एग्जाम देना है। इंटर के परीक्षार्थियों की बात करें तो इंटर के परीक्षार्थियों का इसी मंथ में 20 दिसंबर के दिन आपका प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड, मतलब कि मैट्रिक का एक ही एडमिट कार्ड आता है, उसी के आधार पर प्रैक्टिकल और फाइनल बोर्ड एग्जाम देंगे। लेकिन इंटर के विद्यार्थियों का प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड 20 दिसंबर के दिन इसी मंथ में जारी हो जाएगा। और इंटर के विद्यार्थियों का प्रैक्टिकल का एग्जाम 10 जनवरी से शुरू कर 20 जनवरी के बीच में होगा और ये आपके स्कूल कॉलेज पे ही आयोजित होता है, यही इसीलिए इसी एग्जाम के लिए बोला था कि होम सेंटर रहेगा। पहला जो आपका एडमिट कार्ड आएगा प्रैक्टिकल का 20/12 के दिन जारी हो जाएगा और उसके आधार पर आपके स्कूल कॉलेज का स्तर पे आपका 10 एक से 20 एक के बीच में, 10 जनवरी से 20 जनवरी के बीच में आप प्रैक्टिकल का एग्जाम देंगे। और ये एडमिट कार्ड सिर्फ इसी प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए जारी किया जाता है। इंटर के परीक्षार्थियों का ओरिजिनल एडमिट कार्ड जिसके आधार पर आप सैद्धांतिक विषय की परीक्षा देंगे जो 1 फरवरी से शुरू होने जा रहा है, तो ओरिजिनल एडमिट कार्ड 21 जनवरी के दिन जारी होगा, ठीक है, क्लियर समझना है। ओरिजिनल एडमिट कार्ड आपका 21 जनवरी के दिन आएगा और आपका एग्जाम 1 फरवरी से पहले हम लोग रूटीन की चर्चा कर चुके हैं, आपका एग्जाम शुरू होगा। यही रूटीन है जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि 15 से 23 तक आपका मैट्रिक का और इंटर का परीक्षा यहाँ पे एक लेकर पूरा मैं डिटेल रूटीन आपको पीछे समझा चुका हूं। अगर वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाके देख लीजिएगा, वीडियो में मिल जाएगा आपको पूरा ही मैट्रिक का डिटेल रूटीन के हम लोग चर्चा किए हैं और इंटर का भी किस दिन किस विषय का एग्जाम होगा। जितना भी महत्वपूर्ण अपडेट आया था आपके मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए, सभी अपडेट को मैं आपको आसान भाषा में समझाने का प्रयास किया हूं। उम्मीद करता हूं सभी अपडेट को आप समझे होंगे। और अधिक जानकारी के लिए बिहार बोर्ड कोई भी अपडेट जारी करता है तो इस चैनल का ऑफिशियल वेबसाइट A r carrier point dot com पर जाकर आप पल पल का अपडेट पढ़ सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो में बस इतना ही था। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।